दोस्तों शुरू करते हैं exercise 7.2 से question number six. Triangle ABC is an isosceles triangle in which AB is equal to AC. आपको फिगर में दिख रहा होगा ये जो ट्रायंगल ABC है ये एक आइसोस्केलस ट्रायंगल है और AB side BC के बराबर है। ये जो निशान लगा हुआ है इससे पता चल जाता है कि ये दो साइड्स आपस में बराबर है। Side BA is produce to D such that AD is equal to AB. और फिर ये जो BA side है ना, इसको आगे D तक बढ़ा दिया और इस तरह से बढ़ाया है कि BA के बराबर आपका AD होगा। फिगर के अंदर देखिए आप, show that angle BCD is a right angle. आपको शो करना है कि BCD यानी ये वाला एंगल, ये जो C है, ये राइट एंगल है। राइट एंगल माने 90 डिग्री आपको ये प्रूफ करना है। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। देखिए सवाल की शुरुआत होगी आपकी, दो ट्राइंगल दिख रहे हैं ना आपको, तो पहले हम ये वाला ट्राइंगल लेंगे ABC। इस ABC triangle को लेके हम इसमें ये दिखाएँगे कि ये दो एंगल्स आपस में बराबर हैं। फिर अपना ACD triangle लेंगे, फिर इसमें ये दिखाएँगे कि ये वाली और ये वाली जो एंगल्स हैं ये आपस में बराबर हैं। उसके बाद क्वेश्चन होगा। तो ट्राइंगल ABC से स्टार्ट करते हैं। इन ट्राइंगल ABC, अब ABC के अंदर AB is equal to AC है, ये गिवन है, तो इसके जो अपोजिट एंगल्स होंगे वो भी आपस में बराबर होंगे, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपका बराबर होगा। और इस क्वेश्चन में आप पर्टिकुलरली ये ध्यान रखना कि आप इस तरफ वाले एंगल को अपने लेफ्ट साइड में रखना। तो मैं ACB को लेफ्ट में रखूंगा, angle ACB is equal to angle ABC और इसे नंबर रखूंगा मैं वन। अब जैसे मैंने इस ट्रायंगल को लिया, इसी तरह से मुझे अपना ट्रायंगल ACD लेना है। In triangle ACD, ACD के अंदर AC और AD आपस में बराबर है, AC is equal to AD। तो फिर ये वाला एंगल यानी ACD, क्योंकि बराबर के सामने का ये एंगल है और बराबर साइड के सामने का ये एंगल है, ये वाला, ये आपस में बराबर होंगे। और यहाँ पे भी मैं इस बात का ध्यान रखूंगा कि ये जो C पे एंगल है ना, इसे मैं लेफ्ट साइड में रखूंगा। तो angle ACD is equal to angle ADC, इसे नंबर टू रखता हूं। अब इन दोनों को ऐड करना है। ऐड करने से क्या होगा कि आपके लेफ्ट साइड में ये दोनों एंगल्स ऐड हो जाएंगे। तो लिखेंगे एडिंग वन एंड टू। जब वन और टू को ऐड करेंगे तो लेफ्ट वाले एक तरफ ऐड होंगे, ACB plus angle ACD।
और राइट वाले एक तरफ। राइट में होगा आपका angle A B C plus angle A D C. अब ए सी बी और ए सी डी, ए सी बी इतना एंगल और ए सी डी इतना एंगल, ये दोनों के दोनों मिलके आपका पूरा एंगल बन गया। पूरा एंगल क्या बन गया आपका? ये बन गया एंगल बी सी डी। तो इन दोनों की जगह पे हम लिख सकते हैं angle B C D is equal to, और यहाँ पे ए बी सी को तो ए बी सी ही रखेंगे, और ये जो ए डी सी है इस ए डी सी की जगह पे आप बी डी सी लिख सकते हैं। क्यों? ए डी सी ये एंगल है और बी डी सी भी यही एंगल है। ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मुझे अपना ये पूरा का पूरा ट्रायंगल कंसीडर करना है। मुझे इस पूरे ट्रायंगल के अंदर एंगल सम प्रॉपर्टी लगा के इस सवाल को आगे करना है। तो ए डी सी की जगह पे मैं ये पूरा कंसीडर कर लेता हूं बी डी सी। तो ए डी सी की जगह पे मैं एंगल बी डी सी लिख सकता हूं। अब इसके बाद क्या करना है आपको कि अपने पूरे ट्रायंगल पे ध्यान दीजिए और राइट साइड में देखिए। राइट साइड में आपको दिख रहा है A B C, A B C यानी ये वाला एंगल, और B D C, B D C यानी ये वाला एंगल। अब पूरे ट्रायंगल के अंदर अगर इसके अंदर मैं ये जोड़ देता हूं तीसरा एंगल यानी बी सी डी जोड़ देता हूं, तो इस तरफ जो आंसर आएगा वो 180 आ जाएगा। तो इसके अंदर मैं अगले स्टेप में करूंगा मैं इस काम को, मैं लिखूंगा adding angle BCD on both sides. इसका पर्पस क्या है ये अभी आपको समझ में आएगा। दोनों तरफ BCD जोड़ने से क्या होगा, पहले मैं राइट साइड में ही आपको जोड़ के दिखाता हूँ। एंगल ABC तो है ही और एंगल BDC है, और इसके अंदर तीसरा एंगल और जोड़ दिया यानी एंगल BCD जोड़ दिया। तो यहाँ पे ये तीनों के तीनों मिलके एंगल सम प्रॉपर्टी से ये तीनों का जो सम है वो 180 आ जाएगा। ये था इसका पर्पस। और जब BCD को इस तरफ जोड़ेंगे, यहाँ पे एंगल BCD तो ऑलरेडी है अपनी तरफ, और क्योंकि बोथ साइड करना है तो यहाँ भी एक बार एंगल BCD जोड़ना है। क्या होता है कि अगर कोई दो चीज़ें आपस में बराबर हैं और हम दोनों तरफ कोई इक्वल चीज़ जोड़ देते हैं तो उससे इक्वेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ हमने दोनों तरफ BCD को इसलिए जोड़ा ताकि राइट साइड में 180 आ जाए और दो इधर लेफ्ट साइड के अंदर ये ट्वाइस ऑफ BCD बन जाए।
अब हमें निकालनी है BCD की वैल्यू, तो एंगल BCD अकेला रह जाएगा और ये जो इसके पास 2 है ये यहाँ 180 के पास जाके ये डिवाइड में चला जाएगा और जब इसे डिवाइड करेंगे तो आपका एंगल BCD 90 के बराबर आ जाएगा। और यही इसके अंदर प्रूफ करना था आपको कि BCD को आपको राइट एंगल प्रूफ करना था, यानी BCD को 90 के डिग्री बराबर प्रूफ करना था। तो ये हो गया। तो इतना सा ये क्वेश्चन था। तो I hope आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, फ्रेंड्स में, क्लासमेट्स में शेयर करना और नाइन्थ क्लास का कंप्लीट मैथ्स पढ़ने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you.